आज ही के दिन Mashal Sports ने pro kabaddi season 11 का Auction अनाउंस कर दिया है। 15 एंड 16 अगस्त को होगा pro kabaddi season 11 का Auction. एंड Auction के आर्टिकल में ना ही Retention policy के बारे में कुछ जिक्र किया गया, ना ही Purse बैलेंस के बारे में बात किया गया। आखिर क्या होने वाला Retention policy, Purse, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट, कब हमें रिटेन प्लेयर्स का लिस्ट देखने को मिलेगा, because 20 दिन से कम दिन का समय बचा हुआ है, तो ये सब बहुत जल्दी आने वाला है। शुरुआत करते हैं Retention policy के साथ। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि आर्टिकल में कहीं भी मेंशन नहीं है कि Retention policy क्या होगा। लास्ट के कुछ सीजन के Auction के अनाउंसमेंट की बात की जाए तो उसमें सिंपल सा Retention policy आर्टिकल में ही मेंशन होता था। मैं आपको बता दूं, इस बार के Retention policy में हमें चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। ज़्यादा चांसेस यही है कि सेम उसी टाइप का Retention policy होगा जिस तरीके से पिछले सीजन में हमें देखने को मिला। कैसा है Retention policy, किस तरीके से वर्क करता है, मैं आपको फटाफट बता देता हूँ। चार टाइप्स के रिटेंशन होते हैं, E R P, R Y P, existing N Y P and nominated N Y P. Elite players वो जो Auction में शामिल हो चुके हैं एंड जिनका कॉन्ट्रैक्ट पूरा एंड हो चुका है। आर वाई पी वही जो एन वाई पी से आर वाई पी बन जाते हैं अपने तीसरे साल में, एंड एग्जिस्टिंग एन वाई पीज वो जो पिछले सीजन नॉमिनेट हुए थे, इस बार एग्जिस्टिंग एनवाईपीज, नॉमिनेटेड एनवाईपी मतलब जो इस सीजन साइन हो गए। तो किस तरीके से Retention होगा, तो इलीट प्लेयर्स से मैक्सिमम जो टीम है वो छह प्लेयर्स को रिटेन कर सकती है। हर एक कैटेगरी से मैक्सिमम दो players, category A, category B and category C. RYP जिसे रिटेन यंग प्लेयर कहते हैं, उसमें भी मैक्सिमम आप छह प्लेयर्स को रिटेन कर सकते हो। एंड एग्जिस्टिंग एनवाईपीज वो जो पिछले सीजन टीमों ने साइन किया था, इस सीजन उनका दूसरा साल होगा कॉन्ट्रैक्ट का, तो वो automatic under existing NYP retain हो गए। एंड नॉमिनेटेड एनवाईपी वो जो इस सीजन टीम साइन करेगी। एंड मैं आपको बता दूं, सभी टीमों ने अपने एनवाईपीज के जो लिस्ट है वो pro kabaddi को सबमिट कर दिया है। अब मोस्ट लाइकली अगस्त के फर्स्ट वीक में हमें सभी एनवाईपीज के बारे में जानने को मिलेगा। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं वो आपको वीडियो के आगे में जानने को मिल जाएगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं, pro kabaddi season 11 के Auction को अब 20 दिन का समय बचा हुआ है। सभी अपडेट्स आपको हमारे Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड Telegram चैनल को फॉलो नहीं किया तो फटाफट फॉलो कर लो। हर एक अपडेट Auction के रिगार्डिंग मैं कवर करने वाला हूं। सबसे पहले दो तरीके ज्वाइन करने के, सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हो, लेफ्ट साइड पे मेथड शो हो रहा होगा, पहला लिंक देखने को मिल जाएगा। एंड राइट साइड पे आपको Telegram पे जाके at the rate sports seven search करके ज्वाइन कर लेना है। हर एक अपडेट मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। अब बात करते हैं Purse अमाउंट की, कितना Purse होगा, क्या इंक्रीज हुआ है। वैसे तो Purse बैलेंस के बारे में कुछ मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं Purse इंक्रीज होने का जो चांस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। अगर इंक्रीज हुआ तो 40 लाख तक में भी इंक्रीज कर दिया जाए, लेकिन आप कह सकते हो कि ज़्यादा चांसेस यही है कि सेम Purse होने वाला है। पिछले सीजन 5 करोड़ था, 4.4 करोड़ से इंक्रीज करके 5 करोड़ किया गया था एंड इस बार भी ज़्यादा चांसेस है कि यही हमें 5 करोड़ का Purse देखने को मिलेगा। एंड अगर इंक्रीज हो जाता है तो इसमें हमारी अच्छी बात है pro kabaddi के लिए, जो टीम्स है वो उनके लिए अच्छी बात है, प्लेयर्स को रिटेन कर सकती है एंड प्लेयर्स पे ज़्यादा बिडिंग कर सकती है ऑक्शन में। एंड एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होगा कि रिटेन प्लेयर्स का लिस्ट कब आने वाला है। तो एज पर सोर्स ये पता चल रहा है कि अगस्त के फर्स्ट वीक में हाई चांसेस है कि जो लिस्ट है retain players and release players का वो हमें देखने को मिल जाएगा। एंड इस दिन को सेंस भी बनाता है बिकॉज 15 अगस्त को अगर ऑक्शन है तो उससे 10 दिन पहले ही जो लिस्ट है वो यहाँ पे pro kabaddi को रिलीज करना होगा। एंड सभी टीमों ने शायद से रिटेन प्लेयर्स का जो लिस्ट है वो सबमिट कर दिया, ऐसा सुनने को मिल रहा है। अब जो भी हो अगस्त के फर्स्ट वीक में हमें रिटेन प्लेयर्स एंड साथ ही में नॉमिनेटेड एनवाईपीज के लिस्ट भी देखने को मिल जाएगा। ये जो पूरा लिस्ट है वो pro kabaddi अनाउंस करेगा एंड जैसे आ जाएगा अपडेट वो मैं आपको Telegram पे शेयर कर देने वाला हूँ। एंड 15 अगस्त को ऑक्शन है, लेकिन उससे पहले 27 जुलाई से क्रिकेट की बात की जाए तो इंडिया वर्सेस श्रीलंका का सीरीज होने वाला है। सबसे पहले टी ट्वेंटी आई सीरीज, फिर ओडीआई सीरीज खेला जाएगा। तो इस सीरीज के रिगार्डिंग जितनी भी फैंटेसी टीम्स होगी वो आपको CricketGully Fantasy Channel पे देखने को मिल जाएगा। CricketGully Fantasy Telegram चैनल को आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लो। अभी टी ट्वेंटी लीग्स काफी चल रहे हैं तो उसके मैचेस के प्रेडिक्शन एंड फ्री में फैंटेसी टीम्स आपको देखने को मिल जाएगा। इस Telegram चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देने वाला हूँ, जाइए फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, या फिर आप Telegram पे जाके at the rate CricketGully Fantasy search कर सकते हो, आपके स्क्रीन पे अभी शो हो रहा होगा। एंड pro kabaddi season 11 के ऑक्शन में कौन से 10 बड़े खिलाड़ी शामिल हो सकते हैं, इस पे मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया, लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे चैनल का लेटेस्ट वीडियो शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हो। मिलते हैं उसी वीडियोस में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।